दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Study With Anup पर। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं UPSI expected cut off 2021 के बारे में। जैसा कि आपको पता है कि आपका UPSI का एग्ज़ाम 12 नवंबर से स्टार्ट होकर आज यानी कि 2 दिसंबर तक होने वाला है। ठीक है, यानी कि आज जो है आपका एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएगा, अब आज के बाद आपका एग्ज़ाम नहीं होगा। ठीक है, तो देखिए जो लोग एग्ज़ाम देकर आए हैं वो सोच रहे होंगे कि उनको फिजिकल की तैयारी करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, क्योंकि देखिए इस बार का जो पेपर था वो ना तो हार्ड था एकदम, ना तो एकदम इजी था। इसको हम मॉडरेट टू हार्ड बोल सकते हैं और जो पेपर का लेवल था वो भी लगभग एक जैसा ही मान सकते हैं। देखिए थोड़ा बहुत अंतर होता है, लेकिन बहुत ज़्यादा अंतर किसी भी पेपर में नहीं था, बहुत ज़्यादा अंतर किसी भी पेपर में नहीं था। तो इसलिए बोल सकते हैं कि नॉर्मलाइजेशन से बहुत ज़्यादा फ़ायदा किसी को नहीं होगा। हाँ, हल्का फुल्का 4 से 10 नंबर बढ़ सकते हैं, बहुत ज़्यादा अंतर इस बार देखने को नहीं मिलेगा। तो आज की इस वीडियो में हम लोग ये जानेंगे कि कितने क्वेश्चन अगर आप करके आए हैं तो आप तो आपको फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए, क्योंकि देखिए 2 दिसंबर यानी कि आज एग्जाम खत्म हो जाएगा, इसके लगभग 10 दिन के अंदर यानी 10 से 12 दिसंबर के बीच में आपका आंसर की आ जाएगा। ठीक, और आंसर की जारी होने के बाद लगभग 10 से 15 दिन देते हैं कि आप उसमें दावा कर सकते हैं कि अगर आपका कोई क्वेश्चन गलत दिया गया है तो आप उसको अपील कर सकते हैं। ठीक है, तो वो दिया गया है, तो ये दिया गया है। इसके बाद आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। ठीक है, उम्मीद है कि रिजल्ट इस दिसंबर में आ जाए और जनवरी में दौड़ हो जाए, लेकिन कुछ नहीं कह सकते क्योंकि सरकार के मूड के ऊपर है। सरकार चाहेगी तो ये जो रिजल्ट है आपका वो चुनाव के बाद भी दे सकती है। ठीक है, अगर कुछ इसका राजनीतिकरण होता है तो इस प्रकार किया जा सकता है, लेकिन हम मान के चलते हैं कि आपका जो रिजल्ट है वो दिसंबर के लास्ट तक आपको मिल जाएगा। तो देखिए अगर आप अभी से फिजिकल की तैयारी नहीं करेंगे तो फिजिकल निकालना आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। ठीक है, तो इसलिए जानना जरूरी है कि अगर आप कितने क्वेश्चन करके आए हैं तो आपको फिजिकल तैयारी करनी चाहिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। देखिए तो सबसे पहले बात करते हैं मेल की। तो अगर आप मेल हैं और आप you are में 105 प्रश्न के आसपास, देखिए प्लस माइनस टू थ्री हो सकता है, ठीक है, प्लस माइनस टू थ्री हो सकता है। तो अगर आप you are से हैं और आप 105 प्रश्न के आसपास बनाए हैं सही, तो आपको रनिंग की तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए। ठीक है, इसके बाद ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस, तो अगर आप 100 से 102 मान लीजिए, ठीक है, 100 से 102, के बीच में अगर आपके क्वेश्चन सही हैं तो आपको फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए। और एस टी एस सी में मान लीजिए 95 के आसपास आपको रनिंग की तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए। ठीक है, तो देखिए अब बात करते हैं फीमेल की। देखिए फीमेल में क्या है कि अगर आप 90 टू 95 क्वेश्चन सही किए हैं, ठीक है, मिनिमम 90, अगर आप 90 क्वेश्चन सही किए हैं कोई भी कैटेगरी से फीमेल, तो आपको रनिंग की तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए। ठीक है, और हाँ ये एक EXPECTED CUT OFF है। ठीक है, इसके दो चार क्वेश्चन आगे ये कम हो सकता है, तो इसीलिए इसलिए अगर जो मैं कट ऑफ बताया हूँ उससे दो क्वेश्चन ज़्यादा या दो क्वेश्चन कम है तो भी आपको तैयारी स्टार्ट करनी चाहिए, क्योंकि अगर कट ऑफ ज़्यादा भी गई तो भी आपका जो हेल्थ है वो सही रहेगा। ठीक है, तो आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।